तुम जान लेलो बहुत ही बढ़िया सर बहुत बढ़िया सर एक्स्टाइडरी सर ए सच बुलो ए टेंशन मतलो मैं तो मजाग कर रहा था ए देखो आगे एक बात पीछे एक बात और आखों में एक बात ये सारी बाते ये सब मुझको अच्छा नहीं लगता ये सब आप लोगों को भी पता है मैं जो भी हूँ जैसा भी दिखता हूँ वो ही बोलना जूटी तारिफ मत करना अल्राइट हलो शाम शर्मा हीर ओ गुड वेरी गुड क्यों सर कोई खुशकवरी है क्या आपकी बीबी मा बनने वाली है मुझे इंडियाम सिर्फ छै मेंने हुआ है हाउ इज इट पोस्पल स्वारी सर फिर खुशकवरी क्या है मैं एक अलबम पोडूसर बन गया हूँ ना इसलिए बहुत खुश हो लेकिट पोडूसर बनने के आडिया कहां से आया सर कैस दिस कुछ नी हो रहे है क्या अबे पागल पिक्चर देख शिरी देवी गोनी कपूर शैम शर्मा और सुन्दरी तो खाली है उधर एक हिरोईन आएगी मैं निर्माता हूँ ना इसलिए मैं एलबम बना रहा हूँ अच्छा इससे तुमको क्या से इख मिली? एक्सपरियंस मोर पर फैंट अब भी समझ में नहीं आया? इसलिए तो मैंने इंगलिश में बोला अब समझ में आगे सर अल देबेस इसलिए जो जो क्यान वालstar भी मात जिलरी इसलिए अब इस रषी इसलिए अबन कि अब दो कि अब दो कि मैं अब दॉक्टर क्या अब मैं दीदी को पहले की तरह देख सकता हूँ देखो अनिल मुझे उमीध है कि तुम्हारी दीदी पहले की तरब बिल्कुल ठीक हो जाएगी एक डॉक्टर होने के नाते मैं जुने ट्रिटमेंट दे रहा हूँ उससे ज़्यादा तुम्हारा भाई का फर्जी उन्हें ठीक कर सकता है निराश मत हो तुम्हारे दीदी जल्दी ठीक हो जाएगी भगवान पे भरोसा रख आपने जो हमारे लिए किया है उसके लिए मैं जिन्दगी बार आपका अहसान मन रहूँगा इट्स आल राइट थेंक यू सर अरे हां अनिल मैंने वो तुम्हारा नया म्यूजिक अल्बम कल ही देखा वेर इंट्रेस्टिंग लेकिन तुमसे मैं एक बात कहना चाहता हूं बोली डॉक्टर तुम्हारी बेहन किसी डर की वज़े से शौक की हालत में है क्यों न तुमको यह ऐसा अल्बम बनाओ जिससे उनके मन में बैठा डर निकल जाए गूज अल्बम को टाइटल के रखेंगे सर घोश्ट घोश्ट करेक्तर के लिए खूपसूरत लड़की चाहिए गोश्ट करेक्तर के लिए क्यों चाहिए मैं कुछ सम्जानेरे गोश्ट जो है डरा करenda कर मार डालती है लेकिन लेकिन खूबसूरती जो है वो आशा दिलाकर ही मारती यू नो वन थिंग जो हसीन होते हैं वो मरने के बाद ही गोस्ट बनते हैं लेकिन घोस्ट के लिए हम जूनियर आटिस को नहीं ले सकते क्या सूट नहीं करेंगे भूत यानि की बड़ी बड़ी लाला लाक है वो अपने कॉंसेप्प में रख लेये मेरे कॉंसेप्प की लड़की की आखें जील सी होंगी और उसकी बोड़ी का इस्ट्रक्चर इस्टु इस परफेक्ट होना चाहिए किसी भी एंगल से देखो तो वो डाइनमिक होना चाहिए सूपर फिगर रेट क्या है यह पसंद है आपको आपको पसंद नहीं है बस सूरत है अभी तो बोला खुबसूरत हो उस पोज में अच्छे लेगे इसले कह दिया यह पोज आप मुझे मत दिखाई है नेक्स्ट नेक्स्ट ओके इए लटकी भी ठीक नहीं है सर लोव ठीक से देखो हम्हें जो जो कॉलिटीस चाहिए वो इसमें है मुझे भी जो इस्ट में है हां सर यह बहुत कूब्सुरत विह नहीं होद्य Work finalmente सुंदर की तो चाहिए पसंद कर रहे हैं वो काम के लिए कर रहे हैं चल्दी से लगवा अपके लिए टीव जब आता हूं जाओ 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 अप जाओ हमारे गाने का सारा सेटब हो गया आपको यहां से वहां महां से भयां ओके बट आशा सब इंतियाम होगे आपके नई music album पुरे देश भर में हिट है उसके लिए congratulations आपने अपने album में प्यार को बहुत जादे importance दिया है क्या आप ऐसी चाहत की खुद इच्छा रखते हैं चाहत एक वरदान की तरह है इंसान जब होश में आता है तब इसे उसके अंदर चाहत की इक्छा जागरित होने लगती है इसलिए अगर जो हमारे दिल में हम उसे किसी से कहेंगे तो यह society हमारी बात पर यकिन नहीं करेगी सोसाइटी मतलब क्लब पप और डिसको से है क्या मैंने यह अलबम क्लब में निकाला इसलिए तुम्हें ऐसा कह रही हो डेफिनेटली मेरे ख्याद से जो लोग जोपड़े में रहते हैं या फुटपाथ पर रहते हैं उनके बजाए आपका कैमरा क्लब पप और डिसको पर किया आपके मन में कुछ और और क्यामरे में कुछ और आमाई राइट आपको जो भी पूछना है साफ साफ पूछिए आपके अलबम में फिल इंकम लड़कियों को जाद एक्सपोस किया जाता है मैं सही कह रही हूं ना नो नो यह तो कॉंसेप्ट की डिमांड थी डिमांड का बहाना बनाया कर खुद का कॉंसेप्ट होपते हैं बेचारे पब्लिक पर मुझे आपके कॉंसेप्स के बारे में सब पता है आप यह क्या कह रहे हो आपको हमारे कॉंसेप्स के बारे में क्या मालों समझ मैं इसलिए तो आपसे इतने सारे सवाल पूछ रही हूं दियर व यह कौन है? मेरे दिमाग में सुनामी की लहर दोडा के चली गई पहले तो NDTV को फोन करके बोल कि ये निउस टेली कास्ट न करें और मुझे इस लड़की की सारी डिटेल चाहिए अभी के अभी गो हाँ क्या हुआ? सर मैंने TV आफिस में फोन किया था तो उन्होंने बताया कि उनके आरामा नाम की कोई रिपोर्टर नहीं है असल में उन्होंने इंटर्वी के लिए किसी को भेजा ही नहीं था किसी को नहीं भेजा? तो फिर वो लड़की गुड़ मॉर्णिंग सार यह फॉर्मिल्टिस मेरे लिए फॉर्मल है इसलिए इनको वापस करके पैसे ले लो यह बुकेश रिटार होने के बाद अच्छा अब इस थाने के सारे आफसरों को केस पर इंटरेस्ट लेना है जब तक इंटरेस्ट ना आए तो केस सॉल्व नहीं होता है यह बिंग डेट फाइल यह देखो कितने फाइल हैं इनको देखने बैठो तो एक साल निकल जाएंगे पेपर में जो हैडलाइन्स हैं वो अपने लिए डेडलाइन्स हैं मोस्त बॉंटेड केस के फाइस कौन सी है सरदध बनावा थार पता निकितनों के सर काटे अब तक कितनों करेंब छी Ben पुलिस कमजोर है वो सोचला इसलिए वो हमसे खेल रहा है उसकी विखने साथ लगते ही तब हम उससे खेल सकते हैं कैसे सर इदी अगर मैं आपसे एक बात बोलूँगा तो आप बुरा तो नहीं मानोगी न अरे बोल रहे तुम्हारी खुबसूर्ती के सामने तो सारी हिरोईन फीकी है इसलिए दास जी तुम्हारे प्यार में देवदास बन गए हैं मैं भी तो दिलो जान से चाहती हूँ न्यूज नाइन में आपका स्वागत है नमस्कार आज सुबे मैं दीपा अंडर वर्ल्ड डॉन दास की पुलिस मुर्भेर में मौत हो गई है दीदी क्या हुआ चिला क्यों रहा है दिमाग खराब हो गया क्या दीदी उदर देखो न्यूज में दास जी को किसी न मार डाला है आगे आने वाले ताप मार डाला है भगवान अब क्या होगा मैं कैसे जिऊंगी उनके बिना मैं भी मर जाओगी तुम जिंदा मत करो मैं तुम्हारा ख्यान लखूँगा दीदी उसके फ्लैक में दो लाशे मिली थी दीदी घर से फोन है भाई अलो दास जी दास जी क्या माइंदर आप जिंदा हैं क्या क्या बात कर रहा है साले तेरा दिमाग तो ठीक है ना तूं क्यों मुझे खाम-खाम है जबरदस्ति मारना चाहता है सनग्या है रात को दावत में क् पीली थी के तुने मैंने नहीं पी शायद टीवी वालों ने ज्यादा पीली है आपका एंकाउंटर कर दिया गया है ऐसा न्यूज में हेडलाइन के साथ बता रहे हैं यह तुछा बकर है रहे तू एक काम कर उसको तु तलाब के पास लेका रहा फिर हम उसको अस्पता लेक कर जाएंगे दास जी जब तक दीडी आपको एक बार देख नहीं लंगी दीडी ठीक नहीं होंगी अरे मैं आलरेडी अमीर पेट में हूँ मैं तुस्से जल्दी पहुंच जाओंगा तू उसको वहां लेकर आना ठीक है दास जी अरे यह सब क्या लपड़ा चल रहा है अप कि मुझे पकड़ने के लिए जाल तुमने बिचाया था पकड़ने के लिए नहीं तुझे कुट्टे के मौत मानने के लिए मैं में प्रेपियर होकर प्लानिंग किया है एक यह ऐसा क्या देख रहा है लोग कहिए जाते हैं कि मैं बाहर जा रहा हूं तुभाई जा रहा हूं अब तु लोगों को कह गया कि मैं उपर जा रहा हूं यह मौका मैं तुझे देर्आँ चल फोन करके बता अपने चाने वाल को चल बोलरे on कि रिवाल्वर की एक खुली एक की बार काम करती है मेरा ब्लैंड भी वैसा ही है कि आप लोगों ने गाना सुना सॉंक तो बहुत बढ़िया है आप कॉंसेप्ट के बारे में कुछ बताएंगे ओके सभी लोग सुनिए हमारी तरह एक यूनिट है शूटिंग के लिए जंगल में जाती है उस जंगल के उस बंगले में ये यूनिट जाकर रुखती है उस बंगले के बारे में एक भाइंकर अफवा फेली हुई है कि वहाँ पर एक भूत रहता है इस शूटिंग के दौरा नू लोगों को वह भूत दिखाई देता है ऐसे कैसे बेटे है आप ठीक से बेटी है ना अपने डिरेक्टर की कहानी में कुछ जादा इन्वाल हो रहे थे ओके ओके पूरी कहानी सुनिए शूटिंग के दिन ही वह भूत सबको दिखाई देता है भूत आखिर कोन हो सकता है विलेन होगा सर नहीं नहीं अःज गोट इट वो भूत घर का वाचमन है ना अरे इस घर में वाचमन कैसे हो सकता है इंट्रेस्टिंग, वो भूत खुनी में से एक है ना? नो, नो, उस शूटिंग की हिरोईन ही सबको डराती है और फिर इस सस्पेंस को हम बाद में उपन करेंगे So, इस एल्बम के जरीए हम लोगों को ये बताएंगे कि डर का साइकोलोजिकल फिलिंग्स क्या होता है सेल्फोन अनिलम्मानी ने स्पेसली मेरे लिए तयार किया लेकिन इसका त्याग कर रहा हम ये बहुत बड़े त्यागी है श्याम, श्याम श्यर्मा फिंटास्टिक सर्व सेल तो दिया मगर बिल बिल मैं भरूंगा ना Master G, where's superheroine? मैं जाकर madam का बुला बुला है ये लाकि ये इस सर्व दियेक्टर साभ आपको बुला है मैं मैं heroine से डिसक्स कर रहा है क्या ये अगर heroine नहीं गयी तो director साभ मुझे डाटेंगे मतलब ये बुला? heroine के लिए डाटेगा? मैं चाहूं तो अभी शुटिंग को बंद क्या बात है श्याम जी आप गुस्से में लग रहा है कुछ नहीं आ निल मैं तो बस हिरोईन को समझा रहा था कि डारेक्टर की बात मांने चीए वेरी गुड वेरी गुड चलिए हुग एकसुज में सिर्ग पाइ अवा उपन की ने किर बात है कुछ ग्राइब कर दी जिए है अग्ड़ी आप साउन्ट मूमें थोड़ा फास्त स्थ रहेगा और बोलो उस लड़की के बार में क्यूंख मालूम चलिए क्यन नामे चित्रा चित्रा आप आए क्या बात है मुझे देखकर घबरा क्यूंगे मैं घबरा नहीं बलकि आप मेरे यहां पर आये इसले मुझे खुशी हो रहे हैं मैं यह तुम्हें देखने के लिए नहीं आया ह। भीत तुम सुभबाद सुनती हो वह तुम्हें याद है क्या 거야 सुप्रभात हां उसे गार कर सुनाओ है ग्रतुम्हा का आए सूर्यकोठी समा समाक्रभा नहीं समाप्रभा और क्या हाँ ठीक है टेंशन मतलो तुमने डॉन फिल्म देखिए हाँ देखे न उसका गाना सुनाओ ये मेरा दिल प्यारिक का दीवाना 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 बस बस करो बचपन से जिस मंत्र को तुम सुनती चली आ रही हो वो तुम्हें याद न सब्सक्राइशन में सुगर कोटेट चीजों की कीमत ज्यादा है इसलिए मैंने वह एल्बम मराया है यह मेरा बिजनेस है तुम्हारी जैसी सोच रखने वाले मुझे समझ नहीं पाऊगे मुझको जो कहना था वो मैंने कह दिया मेरी बात याद रखना चलता हूँ मुझे आपसा अर्ग्यूमेंट्स बिल्कुल नहीं करनी है मेरा प्यार आपके लिए और ज्यादा बढ़ गया है यह मैं आपसे प्यार करती हूं अगर मैं आपको डिरेक्टली बोलती तो शाहिद आप मुझे रिजेक्ट कर देती इसलिए मैंने आपको छेड़कर अपनी मैं समझदारी से तुम्हारे दिमाग पता दस्तक दे चुकी हो अनिल अब मैं अपनी खुबसूती के दम से तुम्हारे दिल पे भी दस्तक दूँगी मोटे इस सिनेमा ओले कितने बेकूप है ना चोटी सी फूल को इतनी बड़ी रसी से बांद कर उसको कितनी तकलीब दे रहें अरे किसी को क्या तकलीब हो रहें उससे आपको क्या हाथ निकाल जो भी करस्त है बाद में सहलूंगा अउसे कर आए ना खाट कर रहो है ए तुम क्या कर रही हो क्या हुआ सम्में लूम्हा क्या कर रही हो और तुम्हें वूथ के एक्टिंग करना है कबसे समझा रहा हूं character, तिम्हें मेरी बात समझ में नहीं आती है, वह हितो कर रही थी सर, अरे क्या कर रही हो, time waste कर रही हो, तुम्हें देखकर सबको डरना चाहिए, कहा है वो performance, वो performance लाओ, रगु, सर, इधार आओ, सबसे पहले इसका गेट अप चेंज करो, face expression ले से, चलो और इसके चेहरे पर मास्क लगा कर लाओ, यह कहां का डिरेक्टर है भाई, इतनी खुब सुरत लड़की को भूत का मास्क पहना कर काम नहीं ले पा रहा है, अगर मैं डिरेक्टर होता ना, तो एल्बम का क्या से क्या कर देता, दो पूरा सत्यानाश करते रख दे रहा, आ रह क्या डांस कर रही है, वाव, रेली नाइस परफॉर्मेंस, तुम इतने इच्छी परफॉर्म करों कि मैंने सोचा भी नहीं था, नकाब की पीछे शकल देखोगे, तो और भी सोच में पढ़ जाओगे, चित्रा, तुमने मेरी वाइस सुनते हैं, मुझे पहचान लिया, यह तो बहुत अच्छी बात है, जब मेरी वाइस को तुम भूला ने सके, तो उस दिन जो ब्यूटी देखी, उससे तो नहीं भूलाया ना, शेट और मौट, येस, यू आ इन लव वित मी, जस्ट गेट आ आज मैंने तुम्हारी दिदी में इंप्रोविमेंट देखा है, मुझे लगता है, जब तक तुम्हारा इल्बम रिलीज होगा, तब तक तुम्हारी दिदी पूरी तरह से बिल्कुल ठीक हो जाएगी थेंक्यू, थेंक्यू वेरी मच्छ इन फैक्यू तो मुझे बोलना चाहिए, इस बार तुम भूत के कॉंसेट पर इल्बम बना रहे हो ना, यह कॉंसेट तो आप ही ने दिया था न, डॉक्टर, एनिहाओ, वन्स अगें तेंक्यू, थेंक्यू, लगेगा, फिर क्या लाए है, वन मिनेट, इसे पहन कर तुम्हारे पैरों को कितना सुख मिलेगा, नाइस, बेरी नाइस, शिवा जब तुम इस चपल को पहन कर चलोगी, तो हंस की तरह, महभूबा की तरह, बहुत ही खुबसूरत लगोगी, सीमा, डायक्ट्रे साब बुला रहे हैं, वन सेकेंड, गो डार्लिंग, गो, डार्लिंग, सुनो डार्लिंग, इस तरह पैर उठा उठा कर मत चलो, कपड़े उठा कर धीरे धीरे चलो, मोटो चुप, उसे क्या भैस समझ रहा है, जो हुर हाई कर रहा है, चुप, तो सेड, हमने तो सुटिंग अच्छे वक्त पे शुरू किया था, फिर यह सब, आपने जो ही इस दिया था, उसकी वज़े से हुआ है, सर, अच्छा हो चपल कहा है, मैं उस चपल से खुद को मारूंगा, यह आपकी हिरोईन है क्या, अहां, अगर पर ठीक होता तो, डॉक् पेर की हड़ी तूट गई है, हड़ी तूटना मतलब पेर तूटने के बराबर है, डॉक्तर, इस समय इनकी पोजिशन क्या है, यह कितने दिन बाद चल सकती है, अगर यह यहां से हिलेंगी, तो इनका पेर काटना होगा, यह चुप रहू, श्याम जी मुझे आपसे बात कर आप जाए सर, मैं इसका ख्याल रखता हूँ, दुरहट, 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 अब हम क्या करेंगे, लंच करने का समय हो गया है, मैं शूटिंग के बारें पूछने हो सर, इसके लिए आप डिसिजन लीजिए, अगर यह इस हालत में है, तो शूटिंग केंसल हो पैसा लाया हूँ भाई, वापस जाने के लिए चमडी बेज कर जाना पड़ेगा, सुनना, लेकिन सर, अगर आप उसे काम के लिए बोलेगे, वो मना नहीं करेगी, उधर एडिटर भी बोला है, इधर कैमरामेन भी बोला है, मान जाए यह नाम सर, प्लीज सर, मेरी चमडी स ठीक है, उसको फोन करो, इधर आ, भेंजी फोन दीजिए, फोन लगा, स्वागतम, स्वागतम, क्या है यह सब, मेरे घर को पावन बनाने के लिए, तुम मुझे पसंदो चित्रा, अपने एलब्म की हिरोईन के लिए, वाट, सौरी, मुझे यह सब पसंद नहीं, मेरी मेरे बारे में सोचो, प्लीज, हिरोईन बनने से तो अच्छा है कि मैं जिन्दगी पर तुम्हारी लवर बन कर रहूँ, अगर विश्वास नहीं किया, तो मेरा प्यार जूटा है, थेंक यू, मुझे तुम पर यकीन है, अनिल, ओक्या, बाइ, जाना हाँ जाना मैने ये जाना होता है, होता है दिल दीवाना कैसे कहूं मैं चुपना रहूं मैं हाँ तुम से यू मिल के बस मैंने इतना जाना जाना हाँ जाना मैंने ये जाना होता है दिल दीवाना कैसे कहूं मैं चुपना रहूं मैं हाँ तुम से यू मिल के बस मैंने इतना जाना जाना हाँ जाना मैंने ये जाना होता है दिल दीवाना जाल, जाना होता है चुप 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 के पहले आँखों से ही यूही दिल की बाते हो जाती है हौले हौले दिल ही दिल में ये दड़कने तो यूही जवा ये तो हो जाती है ये सांसे फिर सांसों से यूही ज़ड़ जाती है मन में तेरे प्रीत की बूंदे बरसाती है होठों से होठों को यूही फिर से मिलना चाना हाचाना मैं ये जाना होता है होता है दिल दिवाना झाल झाल इश्क इश्क का ये नशा फिर सर चड़के बोले रे कैसे कोई तनहा रहे पैके पैके इस दिल के अरुमानों को कोई कैसे कोई रुस्वा करे धड़कन फिर धीरे धीरे यूही मुसकाती है मुसका के कुछ ऐसे ही नगमे सुनाती है अब आहो के गेरे में फिर से आही जाना जाना हां जाना मैंने ये जाना होता है होता है दिल दीवाओना सर लोकेशन फाइनल कर दिया है लैपटाप में है देख लिजे सर नेक्स्ट यस ये लोकेशन ठीक है यहाँ पर शूटिंग करेंगे सर इससे तो अच्छा पहले वाला लोकेशन था सर पहले हिरोईन भी अच्छी थी और हाँ सुनो इस लड़की की कॉस्टिम भी बदलना है बगेर एक्सपोज कि ये फैमिली टाइप बनाना है सर फिर तो कॉंसेप्ट बदल जाएगा तो बदल जाने दो उस लड़की का केरेक्टर मार नहीं खाना चाहिए ओके सर ये लोकेशन फाइनल करो बदल्डने टाइनल करेंद तो कि चुनाएप में भी जाइब बनानाई बदल जाइनल एक्सपोज करेंदे तो नहींगा था ये बनाना है रहाँ जाषियो थी ये झाँ हूँ सर हवेली के चारों तरफ जाडियां उसे साप करा दे ने ने ऐसा रहेगा तो निचुरल लगे तुम चित्रा को अभी कॉस्ट्यूम पेहन कर यहां पर आने के लिए और सुनो बाकी लोगों से कहो इमिडेटली फ्रेश होकर अपने अपने कपड़े बदल ले हमें 12 बज़े स जाओ भईया आपने श्याम शारमीला को देखा है क्या श्याम शर्मीला मों बैटकर चने खा रहें जाकर देख्यों एंगा काम खाम मेरा दिमाग खाने आगया आपर बंस आया सर हाई अरे क्या है ये सब है तुम्हें इस देख करने का सब्सक्ताइब कुलीमें करना व्यास तुम्हारे डिरेकुर LIN में कि है अक्तिक करनी है स्क्राइब करक्ण ने सॉन्गिस महनण कि हने को का आंक है मैं रेटी हो जाती हूं तुम जाओ शाम न हभाल दरने आनिल कैसे लगरी इस प्रस में बताओ ना निल बोलो ना निल बोलो ना निल ए ये क्या कर रही हो मैं यहां डारेक्टर हूं और तुम हिरोईन हो कि मैं सिर्फ आलबं की हिरोईन नहीं हो तुम्हारा रियल लाइफ की हिरोईन हूं तुम्हें यह तुम्हारे अपने बाहूं में समयवाव बस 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 मुझे बाहूं मेरी बात सुनो चित्रा चित्रा ये क्या कर रहे हैं कोई देख लेगा हुआ हेलो चित्रा मुझे तुमसे बात करनी है बंगले के पास आजाओ तो फिर ऐसा करो तुम मेरे कैम्प में आ जाओ सर ये अलबम हीट होता ही हम फिल्म बनाएंगे जिन्दा रहेंगे तो आप इतना डरते क्यों हो चेछे मैं किसी से नहीं डरता ओचाय भूत ओ पिचास ओ राक्चास ओ डायनो सबकर सब मेरे सामने खड़े होकर डांस करते हैं समझा नहीं समझे समझाओ क्या बोली ना मेरे कम बाबा की तावीज है अगर मैं इसको ऐसे ऐसे घुमाऊंगा ना तो चाहिए कितना बड़ा भी भूत हो मेरे सामने डांस करेगा देखना चाहता है तूँ देख जर ये बिलकुल मत सर मैं कॉस्टुम वाला हूँ अवे क्या किया तू मुझे डरा कर मेरी जान लेने के बीचे पड़ाया क्या आप डर जाएंगे मुझे मालूम नहीं था अच्छा ये पता अरे तू अकेला मास्क पैन कर घुम रहा है या पूरा उनिट मास्क पैन कर घु वह क्या है कि आज पीने के लिए पैसे नहीं है 200 रुपए दे दे तो मैंने परसों ही तुम्हें एडवांस में पैसे दिया थे ना एडवांस तो घर पढ़ दे दिया सर अगर आप पैसे नहीं दोगे तो मैं ये मास्क बेच देगा तो शुटिंग रूख जागी ए मुटे डिसको पासे नहीं एड़ी। अब बोलो क्या बात है तुम ट्रीड के सामने अच्छी कर रही हो वह तुम पर पूरा फिदा हो गया है तुम एसा क्यों कह रहे हो तुम ही तो चाहते थे कि मैं एक्टिंग करूं जिट्रा यहस मैं सच में उस से प्यार करने लगी है तुम मेरे बारे में क्या सोचा मैं तूम से मिलने के लिए आय तुम्हारे के लिए उसके करीब मैं तुम्हें लेकर आया था याद है ना तुम्हारा इरादा क्या है मुझे साफ साफ बताओ मुझे मेरा तुम दोनों चाहिए तुम्हारे शरीर का एक एक अंग चाहिए मुझे मुझे प्राट उठाती है जित्रा मैं तुमसे प्यार करता हूं तुम्हारे शरीर को तुम्हारी आत्मा को मैंने हमेशा अपना समझाए जैसा मैं कहूंगा तुम्हें वैसा ही करना होगा बिल्कुल वैसा ही समझ मैं आगर तुम मेरी इच्छा के अनुसार नहीं चलोगी तो याद रखना दिमाग में बैठा लो मैं तुम्हां हिरोइन बनना तो दूर क्राउन मैं भी खड़ा होने लाक नहीं छोड़ूँगा तो मैं समझी तुम्हारे ट्रेरे को एसर से जला दूँगा आया समझ मैं कर दो बहुत अच्छा ओके ना वेरी गुड़ वेरी गुड़ गुड़ परफोर्मेंस मैंना बहुत बढ़िया किया ऐसा लगा जैसे तुम्हें सच्छा बूत एक अब इस तोप इट मैंने सच में अब बहुत नहीं है मैडम वो इफेक्ट है इफेक्ट मैंने सच में देखा है आपने इफेक्ट कह रहा है तो लड़की जो खुन के उल्टिंग करके मर जाएगी अनिल मैंने वाकी में भूत देखा है ओके तुमको ज़्याद ही एक्साइटेड हो कुछ देर आराम करो सब इसको जाएगा इसका इफेक्ट फारने जाए जाए कल किसी ने किसी को इफेक्ट जरूर होगा कुछ समझावे ने और एक बात ने समझ में आई आपने इतनी निव बंगाया है तो पूरी युनिट के लिए आचार बन बाएंगे क्या अरे बेकुब अचार के लिए नहीं बूट पिचास निकटने आवे महावीर जमनाम सुनावे ओ भूम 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 लूम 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 लूगर जेम में रखोगे तो कोई भूत पिचास हमारे करीब नहीं आएगा लेकिन सर हम दोनों के लिए इतने नुबू क्यूं पूरे यूनिट वालों को एक एक जिम में दे देंगे तो उस डिरेक्टर के इफेक्ट के अलामा कोई दूसरा इफेक्ट नहीं होगा तुम जा ठेहरो तो मेरे को दो मुझे भी अब जाओ, अब जाओ मुझे कुछ यादा रहा मुझे कुछ यादा रहा हर लम्हा तुझे डूने केहने से क्यों डरते हो मुझे कुछ यादा रहा मुझे कुछ यादा रहा मुझे कुछ यादा रहा मुझे कुछ यादा रहा करती रहे मैं नाक दो आई कितनी दिनों से मैं तडप मैं पलपल रहे होता नहीं मुझे से वो चेहरा रहे देखो मैं जहाँ आई वो नजर क्यों नहीं होता अब मुझे से सबर मुझे कुछ यादा रहा मुझे कुछ यादा रहा छोड़ूंगी ना मैं अब कभी उसको दीकी रहूंगी मैं उसको सजा उनके आसो रोएगा अब भो आएगा उसको सदाने का मरसा देखेगा मात का पल पल नजारा ने उल्टा पड़ेगा ये खिल सारा ने दिया है मुझे सब्सक्राइब कर दो ये जिसनी से गिडी गास बी मिराओके सब्सक्राइब प्राइब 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 करें पर यहां को त्याग तो नहीं करेंगा अपने को तो बाच यहां से पैक अप चाहिए मेरी बास सुनों जाकर डिरेक्टर को बोले यह भूत प्रेट का इफेक्ट में पूले चाहिए नहीं तो यह भूत लोग खड़े हो जाएंगी आपने अपने आखों से देखा है वह देखा हम समने शाम शर्मीला जी तो पैक अप करने के लिए कह रहे हैं पैक अप हाँ सर मैं आपके हाथ जोडता हूं सर आपके पैर पढ़ता हूं सर यहां से चलिए सर पैक अप कर दीजे पैक अप अब है कि मोटे यह कुटा क्यों भोक रहा है यह कुटा सिंगाल है सर इसको जोड़ी नहीं मिली इसलिए भौक रहा है कहीं इसने भूत को तो नहीं देख लिया है ना भूत मैंने सुना है कुट्टे और बिल्ली को भूत दिखाई देते हैं चले बार बाहर देखकर आते हैं नहीं मुझे नहीं होगा चलना तो हम दोनों साथ चलेंगे इस तो मुझे भी नहीं चलों ठकर सोजाते हैं कि अधर तो हम पर प्रणा इसने सक्टाईड़ मुझे बार के अरव चैएओड़ मुझे झालना प्तार झालना जुझे यढ़े यढ़े बार भी अन्यों ग्रया घ्रता छिएवड़ देख य।े चान्यों मुझे विःग जिएगड़ से खेड़ चले उल्वड़र श्याव डि प्रणाट सुछी लुए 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 हाँ कि गुट गर्व काफी समझदार हु तुम और मुझे पता रहा तुम जरूर आओगी अब तुम बोलो क्या इरादा है तुम्हारा तो क्या तुम्हां फिर से बताना पड़ेगा तुम्हारी लाइफ चाहिए और मुझे तुम चाहिए मतलब मुझे भी खराब होना पड़ेगा मेरी बात नहीं मानी तो होना पड़ेगा मुझे राक्षस बनाने से अच्छा है मुझे कॉपरेट करो वरना राक्षस तुम्हारा वो हल कर देगा चित्रा कि किसी का मुझ दिखाने लाइब नहीं रहोगी इडियट तुम अपने देख दूंगी खुद को तुम्हारे हवाले करने से तो बहतर होगा कि मैं अपने हातों सो खुद को माड़ डालूँ कि सो Marcus अपीर रिभ्य हम विभ्य करा गिंग जया जाजो जाँ ट्राप लेंग सब्सक्राप लेंग लेंग सब्सक्राब लेंग लेंग कर दो तो दो जो हुआ है कि यह सब भूत ने किया यह तुम लोग कह रहे हों मगर भूत-भूत कुछ नहीं है तुम्हाला डिरेक्टर कह रहा है तो मैं किस पर यकिन करूँ शाहब आप मुलिस वाले हो आप जिसकी बातों पर चाहब विश्वास करूँ खर शजिशन तो आज रात हम सब को यहां रहकर तुम लोगों को भूत दिखाना है जो तुम लोगों ने देखा अगर नहीं दिखा तो फिर मैं तुमको दिखाऊंगा क्या है वो सेंट्रल जिल अगर डॉन्ट राइटो एक स्मार्ट सब्सक्राइब एक मिन्ट एक मिन्ट इस लाश को कब तक देखते रहेंगे उसको अराम चे मर गया हम जिन्दा होकर इतने परिशान हैं का सख्असर जी इस महेने मैं शादी करने की सोच रहा था इस पूसिशन में क्या मेरी शादी होगी होगी क्योंने होगी जरूर होगी हम करवाएंगे शादी और स्वाँगराध भी सुअब रोक्राथ और नहीं भाई झाल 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 चित्रा अनिल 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 मैं यापने रहूंगे यापने रहूंगे आजब रहूंगे सब्सक्राइब को पोस्टमाटम के लिए भेलतों क्या देख रहे हो जाओ यहां से क्या बात है सर आप बहुत टेंशन में मैंने भूत को दिखा है क्या साब आप इन लोगों की तरह नहीं सच मुछ मैंने देखा है मैंने पहले कभी भूत राक्षस चुरहल की बातों पर यकीन नहीं करता था लेकिन आज मुझे मजबूर होना पड़ा क्या बहुत रहा है क्या देखा है आप इन लोगों क्या दिल्वा सब्सक्राइब क्या ओड़ा क्या देखा है झाल झाल यहापल खुद्बाओ यहापल खुद्बाओ जल्दी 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 खुद्बाओ कम dalla mia पर एक्यापल यह यहापल खुद्बाओ इसनि चापवपर यहापल रुको लाओ लोकर मुझे तो मुझे तो सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है परना वह भूत प्रेज बन जाती है शीवा शास्त्री कहां रहता है आत्मा से बात करने के बारे में आप लोगों ने क्यूं सोचा है पुजारी जी भूत होता है क्या नहीं होता किसने कहां अपना नहीं है पिशाच रहता है, वो मुझे स्पस्ट दिख रहा है ओम रेव क्लेव बयम रेव नाग भेरवी प्रेतचालिका बेदिनी आबाहर आबाहर नाग भेरवी आबाहर आमभट स्वाह कौन है तू? भानू भानू मती फोटो में यह जो वेखती है, इसे जानती हो गया? अनिल मुझे प्यार करता था अनिल मुझे वाकई में दिलोजान से चाहता था मुझे अनिल की मुलाकात होना इत्तफाक की बात थी सार, आपका सिम कार्ट एक्टिवेट करने के लिए दस मिनिट लगेंगे कोई बात नहीं, मैं तो एक गंटा भी रुप जाऊँ Thank you Beautiful मैं इससे नहीं कह रहा हूँ, आप से कह रहा हूँ Sir, आपका कार्ट एक्ट एक्ट हो गया है Thanks, आपने ठीक कर दिया Welcome मेरा मन आपको वेलकम करने को बोल रहा है, आप मेरे साथ लंच करेंगी Sorry, मैं अजनवी लोगों के साथ लंच नहीं करती मेरा नाम अनिल, आपका नाम भानूमती, परिचय तो हो गया, अब चलेंगी परिचय होने से क्या होता है, बताइए, बात बननी चाहिए आगे बढ़ने के लिए तो इन्वाइट कर रहा हूँ, अगर आपका मन करें तो चलें, नहीं तो मना कर दिजिए Bye Bye Namaste सेलफोन के सिम कार्ट की तरह स्लेम और ट्रिम था, फिर तुम्हें लंच के लिए मना क्यों किया Please एक बात कहूं भानू, तुमने जो किया वो गलत किया तो उसके साथ चल देती क्या? और नहीं तो क्या, अगर वो मुझसे कहता, तो लंच किया, मैं उसके साथ डिनर भी कर लेती, और सुबे का ब्रेकफास भी By the way, उसका एड्रेस क्या है? उसका एड्रेस हमें क्यों चाहिए? उसका फोन नमर है न, मैं फोन मिला कर देती हूं, तू उससे बात कर, अपना परीचे दे और मामला फिट कर ले, ओके? हलो, हलो, हलो मड़ा इदर, मेरा सोचना बिल्कुछ सही निकला, मुझे पता था आप फोन करेंगी आपने कर दिया मैं फोन अपने लिए नहीं, इसके लिए, पकड़ा जाता हूं, आप तो नहीं रुके में अभी आता हूं, अब क्या होगा? हे, हाँ, चोर मिला, मैंने उससे पर्स लिया और उससे जाने दिया, विसे चोर तो आपका पर्स लेकर भागी रहा ता फिर आपने मुझे क्यों बगाया, विसे आप मुझे अभी फोन कर रहे ही थे, आप इनके लिए कर रहे ही, अब जादा मत बोलो, पर्स लाने के लिए सिर्फ ठेंक्स बोल रहे हो, मैं तो सोचा था आप मेरे साथ डिनर करेंगी, हाँ, डिनर? अच्छा डिनर जाने दिदिये, कम से कम कॉफी, हाँ, मान जाईए, मान जाईए, प्लीज, हाँ, देट्स ग्रेट, मान गई, कम आँ, हाँ, बेठिये हैं, हाँ, बेठिये हैं, पर्स चोर से चीन कर लाया, आप मुझे जानती नहीं, फिर भी आप मेरे साथ कॉफी पीने चलिया है, हाँ, जन्रली थिंक कीजिए, फिल्मों में भी अगर हिरोईन का पर्स गुम होता है, तो मिल जाता है, क्या कहना चाहते हैं, मेरा मतलब मैंने उसे 100 रुपे दिया और पर्स लेकर वापस आ गया, अरे अरे ये क्या, जूट बोलने पर लोगों को गुस्सा आता है, और सच से आपको गुस्सा आ रहा है, सुनिए, मैंने तो सिर्फ इनका पर्स लाने के लिए ऐसा किया, क्या गलत किया, तो समझाओ ना इन्हें, सही कहाना, बैट जो, रहने त सर, क्या लेंगे सर, ये तो पता चले, और्डर में दूँगा ये, मैं ही दूँगी, आपको जो खा रहा है, वो बोल दीजिए, पता नहीं, ये सर्दर्द कहां से आ गया, क्या लिट्स है आप, वैसे खुबसूत लड़कियां गुस्से में और भी हसीन हो जाती है, जैस्ट, शट अप, वो तो गई, मैं आपको कंपनी दूख्या, तुम अपनी सहीली को धोका दे सकती हूँ, लेकिन मुझसे नहीं होगा, बाई, हलो, अरे आप, क्यों, आप मेरे बारे में सोच रही थी न, मैं, नहीं, नहीं, आपके लिप्स देखकर तो ऐसा ही लग रहा है, कि आप मेरे बारे में सोच रही हो, देखिए आपको ज़्यादा ही ओवर हो रहे है, मुझे भी ऐसी लग रहा है, जब से मैंने आपको देखा तब से मैं ऐसा हो गया हूँ खुशी हुई अब आप जाएंगे जिस काम के लिए मैं यहां पर आया हूँ वो किये बिना अब बताओ भी काम क्या है कल मैंने आपके लिपस की तारिफ की थी तो आपको शायद अच्छा फील नहीं हुआ तो सौरी बोलने आया हूँ सौरी बोलना है तो बोलो जल्दी बोलो और चल जाओ मगर मुझे लग रहा है कि आपको कुछ ज्यादा फील नहीं हुआ तो मैं रहने दूं क्या अब मुझे गुस्टा आ रहा है जल्दी बोलो और निकलो यहां से आपके खुबसरत लिप्स पर एक प्यारा सा किस करना चाहता हूँ आट यह आदमी है क्या है उफ यह भी सफ्वार्टी ठेडा लो बॉइफ्रेंट से mm-iani अकैली जा रही हो यह बॉअर्फ्रेंट की सरूरत है क्या शड़ाप तौम इससे बात करो समझें मेरे लिप्स को किस करेंगे प्लीज मन जाओ अरो मन जाओ ना प्लीज अधी रात को इस तरह अकेले जाना अच्छी बात नहीं है आपके लिए टेंशन होती हो टाइम वेस्ट बेमतलब मैंने उसका हाथ तोड़ दिया ना उसका हाथ नहीं तोड़ना चाहिए था मार देना चाहिए जान से मार देता तो बिल मेरे नाम का फट्ट्ट्ट्ट्ट्ट बिल क्यों मार खाने के बाद वो हस्पिटल जाते बेंटिस वगेरा करवाते बिल तो मुझे देना पड़ता ना यह सब क्यों करना है क्योंकि अरेंज मैंने किया था ना तुमने आपको छेड़ने के लिए मैंने उन्हें भाड़े पर लाया था अगर मुनका हाथ पर तोड क्या हुआ तुम इतने गुस्से में क्यों हो जानती हो इस तरह का इंसान अपनी जिंदेगी में मैंने कभी नहीं देखा खुद ही प्राइब्लेम क्रियेट करता है खुद ही सौल करता है ओ पेक्यूलर क्यरक्टर है क्या भला मैं उससे कैसे पिछर छुडा हूं कुछ समझ पीछा क्यों छोड़ाना है इस तरीके का कैरेक्टर अगर आसपास हो तो अच्छा टाइम पास हो जाता है अरे वो टाइम पास नहीं पूरा माइंड अप्सेट कर रहा है समझ गई अब तुम क्यों आये हो आज मेरी दादी का बढ़ने तो यहां क्यों आये हो अपने दादी के पास जाओ ना जिंदा होती तो जाता वो मर गई मुझे मेरी दादी बहुत पसंद थी इसलिए मैं उनका बर्थडे हर साल भानुमत्ती नाम के रलकी के साथ मनाता हूं मतलब मेरी दादी का नाम भी भानुमत्ती था अगर तुम हां कह दो तो यह सेंटिमेंटल बढ़्डे मैं यहीं मना लें ठीक है ठीक है तुम इधर होगे तुम बेट करो मैं चाकुली हाँ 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 होटल ताज केंडल लाइट डिनर की दो कॉर्णर की सिट बुक कीजिए नाम है अनिल भानुमती तुम अपने आपको समझते क्या हो तुम्हारी इन हरकोतों के होजसे मैं तुम्हारी बाहों में आ जाओंगी चुप- जब भी मिलती हो मेरे बारे में उल्टा सीधा सोचती हो पहली बार आज अच्छे से बात की इसलिए मैंने सोचा कि मैं प्यार करती हूं मेरी बात तो सुनिए प्लीज लास्ट इन फाइनल वार्निंग दे रही हूं निकलो यहां से मैं यहां से चला जाओंगा लेकिन जाने प्लया वेरी गुड़शे क्या है यहां सब्सका इसे क्या कहते हैं काटे का पेल्बोकै आण मैं आप से कितने सवाल पूछ चुका हूं तो तीन नहीं दो तीन नहीं दूदे थो अब भी जो मैंने आप से पूछा उसको मिला कर तो तीन हुआ नहीं दूख न यहीं तो मेरा बोलो नहीं प्यार रुख्यूं गई बोलो ना प्यार यही बात तीन बार बोलो प्यार जब से तिरा दीदार हुआ प्यार हुआ एकरार हुआ तब से दिल मेरा बस में नहीं है प्यार किया इस आर किया इकरान किया तेरे से वह कोई दिल में नहीं है जाने लगा है कैसा नशा आने लगा है मुझे मजा यह बेकरारी सही न चाए कैसे कहूं जाने जा जब से तिरा दीदार हुआ प्यार हुआ इकरार हुआ तब से दिल मेरा बस में नहीं है तब से दिल मेरा बस में नहीं है तब से दिवाना बाने ना तेरी सिवा कुछ जाने ना तू ही तू है गाहों में और तू कुछ पहचाने ना बाहों में आ जाओ ना सांसों में बस जाओ ना मेरी धड़कन कैती है नस नस में घुल जाओ ना तुमसे चू मेरा दिश्का जुड़ा है तब से ही प्यार गहरा हुआ है मुझको यकी होने लगा है मैं भी तुझ में बो गया हूँ मेरी भी तो प्यार कियो इस आर कियो इस रार कियो तेरे से वाप कोई दिल में नही है ते इसे भाप विदू मेरी नही है कितना प्यारा मौसम है मस्ती का ये आलम है दो दीवानों का यू दिल देखो गाता सरगम है अपनी प्रेम कहानी में सांसों के रहवारे में कुछ तो जुगायों लगता है अपनी जंदगानी में इसके आगे अब कुछ भी कहो ना तुम भी कुछ कहने से अब तो डरो ना एक तुम हो तो क्या तुम एक तुम हो तो क्या है तुम जब से तिरा दीदार हुआ त्यार हुआ एकरार हुआ तब से दिल मेरा तेरे से वो कोई दिल में नहीं है हम दोनों का प्यार और गहरा होता गया हमने शादी भी कर ली शादी की चार दिन बाद मुझे छोड़कर अनिल शूटिंग करने चला गया मैं अक्केले बोर हो रही थी इसलिए में भी वहां चली गई उसी लोकेशन पर जहां अनिल की शूटिंग चल रही थी और फिर मुझे देखते ही अनिल बहुत खुश हुआ हम दोनों में इतना प्यार था कि हम दोनों एक दूसरे के बगर जी नहीं सकते थे कुछ दिनों पाथ हम दोनों के बीच इगो प्रब्लेम शुरू होने लगी थी एक दिन मैंने अनिल को नहाने के लिए बातरूम में धक्या दिया और बाहर से कड़ी लगा दिया अनिल के बातरूम से बाहर निकलने के इंतजार में मैं बैठी थी अब तभी दरवाजे की बेल बजी एक खुंखार आपनी घर के बाहर खड़ा था अब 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 त बड़ाजे घ fri ठाँ! नहीं दो कि बाता हो? जड़ी आवर दो! आँ! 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 अब आप ही बताइए उसने मुझे जान से क्यों मारा जब की हम दोनों में सची मोहबट थी फिर भी इसने मुझे इतने बहरेमी से क्यों मारा आप ही मुझे बताईए बताईए उसने मुझे क्यों मारा आपकी उससे कोई दुश्मनी थी क्या ये क्या पुजारी जी वो कुछ बोलना चाहती थी और आपने आयन मौके पर क्यों रोग दिया आपने ज्यादा समय बीतने के बाद आत्मा में बदला लेने की शक्ति प्रबल हो जाती है लेकिन पुजारी जी मुझे उससे किसी भी हाल में बात करनी है जब किसी लाश की नियाम अनुसार क्या करम नहीं किया जाता तो उसकी आत्मा भटकती रहती है और मुक्ती पाने के लिए आत्मा छट पटाती रहती है हमने संद्य किया और अनुमान लगा कर यहां चले आए उसी आधार पर हम लोगों ने आत्मा से संबन तो बना लिया अब अनील ने उसको क्यों मारा उसका पता लगाना है और ये काम आप पुलिस वालों का है और तभी उसकी आत्मा को शंती मिलेगी और यहां से तूर चले जाएगी नहीं तो आने वाल यमावश्या की रात को हम सब की जान को खत्रा है और वो हमें मार देगी इसलिए समय भर बाद ना करके अपने काम में लग जाओ कि अब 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 बानु ने बताय कि अब वो यहां बैठकर इंतिजार कर रही थी क्या क्या देख रहे हो अंदर से पानी की आवाज और बाहर से किसी की दर्वाजा का खड़ाने की आवाज बात्रूम में जो आदमी है वो विंडो से निखल कर दर्वाजे से अंदर आ सकता है आ सकता है बिल्कुल आ सकता है वही हो सकता है बिल्कुल आ सकता है ना बात्रूम खाना है वह रहा है आ आ सकता है रहता है गळिक खाना प्रो आ वारक है कहो हो प्राघ्ण किन अगा इन रहते है भो करें वग है यहसी हम मैरे ठय स्कता है स्रेया क्या तू फ्री है इलियाना मैंने तुछको दिल दिया ना इस टील फोटो तुम हो उसके नीचे मैं हूं कौने तू बिना पुछे आ रहा है मैं डिटिटिव हूं और डिटिटिवी कि जCR नहीं आतें मोटे आया जिल्दीया बात सुनों इमोशे नहीं जो प्रहिवार्डम, को डारेक्टर, मुझे चहिए देदो, मैं जाता हूँ इन्फर्मेशन? क्या इन्फर्मेशन? वही, फोरेस्ट, आल्बम, को डारेक्टर, मॉटर कहां और? इसा वाप? कहा ना मैंने? टेटेक्टिप कशी रम फ्रंम बीबी आई DBI? CBI सुना था ये DBI क्या है सर तु मुझसे क्यों पूछ रहा है इनसे पूछना कौन है आप DBI मतलब Devil's Bureau of Investigation मैं यहाँ पर मौत की investigation करने आया हूँ सर सर अब गलत जगपर आ गया है मैंने किसी के खुन नहीं किया बकवास बंद करो आपकी किसम सर मैं किसी का खुन क्यों करूँगा publicity के लिए यूनिट में किसी का भी खुन करवाद होगे तो तुम्हारा आलबम हीट हो जाएगा यहीं बात है ना आप गलत सोच रहे सर हमारे सर ऐसे नहीं है यह काम मुझ पर छोड़ दो इज़त से कुबूल करो खुन तुमने किया है फेर आऊंगा यह क्या बोल गया सर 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 हलो सर हाई हाई प्लीज कम चाय कॉफी कुछ लेंगे आप नो थैंक्स यहां कोई नहीं रहता है कि अकेला ही हूं हमारे कोड डारेक्टर की मौत के बारे में अभी तक कुछ पता चला क्या नहीं चला बहुत जल्दी पता चल जाएगा आप बैचलर है कि अब भी बैचलर हूं पहले नहीं था क्या आपका टाइबोस हुआ है क्या नहीं शादी करने के लिए सोचा था फिर क्यों नहीं किया मैं जिससे प्यार करता था उसकी किसी ने हत्या कर दी हत्या कर दी? कहाँ? परसो जहां आप शूटिंग पर आये थे उस पुराने बंगले में मुझे जयान से भी ज्यादा प्यारी थी हूँ उसे किसी ने मार डाला अब तो बस उसकी खूबसूरत यादे ही मेरे पास रह गई है कभी कभी इसलिए इस बंगले में शूट करता हूँ कुल डॉंज असल में मानू की हत्या कैसे हुई? अब जिस बंगले में आय थे भानू भी वहाँ आय थी तब मैं बातरूम में नाहर आ था उस वक्त मुझे एक ठीक सुनाई दी मैंने दर्वाजा खूलना चाहा बाहर से कड़ी बं थी तब ही मेरी नजर विंडो पर पड़ी मैं जब तक बाहर आया तो मैंने देखा कि कोई भानू को मानने की कोशिश ख़गा मैंने उसे बचाने की बहुत कोशिश की लेकिन वो उसे मार कर चला गया उसने मेरे सामरे दम तोड़ दिया मैं कुछ नहीं कर सका उसने दम तोड़ दिया तुम्हारे परसोनल बातों को याद दिला कर मैंने तुम्हारा दिल दुख़े है हुआ है कि में अमेरिका से यह मुझीक एलबं बनाने आया था और यहाँ गर में मडर केस में फस गया हूँ केस में फसा नहीं, ये मडर तुम ही ने किया है यह आवाज की दिर से आई तुम ने बोला किया है मैं बोल रहा हूँ अरे डिटेक्टिव साहब आप साहर, रात को मुझे लाइट आफ करके सौने में बहुत डर लगता है साहर, लाइट आफ करके तो तुम ने कोडिश्टर का मरण किया था ना साहर, उस कोड़र अण ने किया, इसका क्या प्रूफ है याह, याह, वेट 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 अब एद्ट है, याह, जिस कोड डिरेक्टर को मारा, उसने खुद मुझे फोन करकर बताया अच्छा तो जो मर गया है उसने आपको फोन करके बताया क्या आपको ऐसा लग रहा है कि मैं अभी फोरें से उत्रा हुआ बेवकूफ हूँ ठीक है मैं उसे बुला कर कहलवाता हूँ आप उसे यहां बुलाएंगे कैसे बुलाएंगे अभी दिखाता हूँ ना लाइट्स आफ रेड लाइट ओन को डारेक्टर आपका खुन जिसने किया उसके बारे में बताईए थैंक्यू डिटेक्टिव साहब मेरे मरने के बाद भी मेरी आत्मा की शांति के लिए मुझसे सच्चाई पूछी जा रही है और मुझे मारने वाला हमारी अलबम का प्रड्यूसर शाम शर्माइप देखा उसने तुम्हारा नाम लिया किसी और ककिऔ मैं गोन। पैक अप लाइट सॉन देख लिया है मैं इस कहनी पर युस्राज नहीं करूंगा मैंने खुन नहीं किया सaches यह बेकार की बात हैं पुरूफ के लिए काफी नहीं है ठीक है मैं फिर पुराना सब उतले कर आऊंगा क्या है बताऊंगा नहीं करके दिखाऊंगा कि यार नाटक कर रही है कुछ समझ में नहीं आ रहा है इसलिए उस दिन असल में क्या हुआ था वहां जो भी लोग थे उनसे पूछना पड़ेगा देखो यूँ छुक का रोमांटिक एक्सप्रेशन देना है समझ में आया सर आपसे एसपी सामिल नहीं है और गुरेवनिंग सर गुरेवनिग आये सर आये बैठ कर बात करने हैं यहां बैठिए सर इस ओके आप बैठिए थैंक यू सर स्पार्ट काफी लेकर आओ अहां अब लोग मुझसे पूछ ताज करने आये हो या बताने आये हो करियों सर मेरी हर फिल्म का बैकबुन अनिल है सर लास्ट यह अनिल मेरे पास आया और उसने मुझे बताया कि उसे एक लड़की से प्यार हो गया है यह सब तो कॉमन बात है सर यह सोच कर मैंने आल दे बेस्ट नहीं बताया लगता है उसी दिन कुछ करबड़ हुआ होगा और यह बात जाने के लिए हमें मिलना होगा उस आत्मा की सहली से है में सेपी चाटिछी हलो हार यू रमाया यस सर बानु के के सिलसिले में कुछ इंफरमेशन चाहिए प्लीज कम सर थांक यू बानुमत य आपकी बेस्ट फ्रेंड थी ना हां सर हम दुनों बहुत खलोस थे वह आपसे आखरी बार कब मिली थी याद राकरी बार कौन सी तारिक थी तारिक याद नहीं आ रहा है अब याद आया मुझे सप्टेमबर 11 वो उसका वो उसका उसका वो आखरे दिन होगा यह मैंने सपने में भी नहीं सोचा था तुम दोनों जब मिली थी तो तुम्हारे बीच क्या बाते होई थी कैश्वल बाते होई थी मैंने उसे फ्लाट कीज मांगी और उसने मुझे दे दी पस अतना ही इस समय भी तुम बहुत रिलाक्स लग रही हूं सर वो शूज किसके हैं बॉइफरेंड के मैं प्यांसी क्या मैं उनसे एक बार मिल सकता हूं शूर थैंक यू यह पेंटिंग बड़ी खूबसूरा था सार चुप रहे चुप रहे सिर लगते हैं वो चला घ्वाएं एलो एसे पी साब अख आप यहां जिल्टी ड्यूटी एपि बादे रमिया थेंक यू हापी बर्द॒र्दे थेंक यू सर वाया आपकी लोज स्रिंट है ना रमिया बहूं की बेस्ट फिरंड थेंट ना बहुत मानती थी इसलिए भानु के बाद मैं रमया को मानता हूँ भानु रमया रमया भानु बहुत अच्छी बात है चलता हूँ जल्दी पुस्ताश खत्व कर दी से रमया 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 ने मिलकर भानु को मारजय कहीं आपको ऐसा शक्तु नहीं है यह बाहर निकल अरे यह तो यह चुपा हुआ है तुम रमया का बैफिंड हो तो आग रात के दिन में ऐसी चुपेगा क्या आग रात के समय भी तुम बाग जाएगा मुझे तो लगत शक्ताइब प्यार के बाद भी वैसा चले बाग जाये में मैसवाड की फिल्म मैंडर आरहीं सर मैंडर की बाते तुक्त्य मुझे सुना रहा है तुम्हारे साहब को करनी का शौक है मडर की बात सुने की नहीं आप बार बार हमको मेरे पास बुकता सबूत पुराना सबूत तो नहीं है वन सेकेंड लाइट सॉफ ये रेड लाइट एडिया ये लेट सॉफ क्यों नहीं क्यारे बैठ जाओ अरे ओ को डेक्टर कुम मर्द तो गये लेकिन नरक नहीं पहुंचे बैठो एक मिनिट रुको इस वाइट पेपर पे इस पेंसे लिखो साफ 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 तुमारा मरं किस ने किया लिख रहा है अए मोटु तुम्हे धिकार पेज दिखाय दे रहा है क्या मुझे तो कुछ दिखाय नहीं दे रहा है हाँ को डेक्टर अब तुम जा सकते हो यह देखो किसका नाम लिखा है जरब पेपर घुमाई है मुझे कुछ नहीं दिखाई दे रहा है तुम तो इनसान हो भूत की लिखाई तुम्हें कैसे समझ में आईगी ओके एक मिनट में मैं तुम्हें दिखाता हूँ बिस्मिलानी सिंतुलानी यह पीपर ऐसे-इसे क्यों मुझे मारने वाला शाम शर्म तो अड़े बाबा रेड लाइट एडिया ओफ लाइट सॉन उस दिन मैंने कोड डिरेक्टर से बुलवाया था आज लिखवाया हूँ यह स्टेट्मेंट काफी है तुम्हें अंदर डानने के लिए मेरे भाई यह टॉर्चर में बरदास्त न करना पड़ेगा पचास लाक मुझे दे दो मैं यह मडर केस भूल जाता हूं इसके लिए रुपया रुपया ही क्या है ना डॉलर भीचे लेगा कल मैं इसी वक्त आऊंगा कैश रेडी रखना अगर आप घबराओ मत इसे चो खालना उखाड दे दो अरे मोटे बाल ने उखाड़ा है इसको रोकड़ा चाहिए क्या करूं अरे मोटे यह डिटेक्टिव कहों है रे excuse me doctor I am ACP Chatterjee I am Dr. Sharad मैं एक केस के इंफॉरमेशन के लिए आपके पास आया हूँ you are welcome thank you you know Mr. Anil album director yeah I know him very well मैंने सुना है के आप उनके दीदी का ट्रिट्मेंट कर रहे हैं उनका प्रावल्लम क्या है thank you doctor coffee tea it's okay one year before उसकी दीदी का head injury हुआ था head injury क्या किसी ने मारा था उसे no किसी चीज को देखकर वो डर कर भागी थी और सीड़ों से फिसल कर गिर गई थी ऐसा उसने मुझे बताया था सर में चोट लगने से उसका मानसिक संतुलान बराबर नहीं था by God's grace और दो-तिन दिन में वो नॉर्मल हो जाएगी ये बात सुनकर अनिल बहुत खुश होगा if you don't mind क्या मैं एक बार अनिल की दीदी से मिल सकता हूँ sure आँ doctor close circuit टीवी से patient को observe करते है न और record भी करते है न hundred percent patient से कौन कम मिलने आता है इसको observe कोडना हमारे hospital का rule है doctor आपने बताया की आज अनिल अपनी दीदीद से मिलना आता था can I watch it sure कि दीदी कि आज मैं हद से ज्यादा खुश हूं तुम आज नॉर्मल होकर घर आ रही हो कि इस दिन का मैं कब से इंतजार कर रहा था कि तुम घर आ गई तो समझो जो मैं चाहता था वो हो गया प्लीज एक बार रिवाइन किजिए से जो मैं चाहता था वो हो गया माई गॉड बातों में तो सौफ्टनेस और आखों में लेकिन मुझे मालूमाँ अनिल ऐसा नहीं कर सब्सक्राइब सम्थिंग रियली रॉंग में थे एवरिधिंग इस रॉंग डॉक्टर जब अनिल की सिस्टर नॉर्मल हो जाएगी तब अनिल को बताने से पहले आप मुझे बताईएगा मुझे उनकी दीदी से मिलना है डेफनेटल थैंक यू डॉक्टर ऑके थैंक यू ओके हेलो सेपी साहब मेरी दीदी के बारे में इतने इंकॉरी कर रहे हो वजया बताएंगे हाँ आपने अपनी प्रेमिका को देखने के लिए चार दिन का लीव मांगा था मगर एक ही दिन में वापस आ गये और उस दिन आपने ये बात नहीं बताया था मैं दीदी को देखने आया था आप विश्वास दिला रहे हैं इनवेस्टिगेशन किसी बी डिरेक्शन में करूँ दाट आपनी ड्यूटी कीजिये मैं अपना स्टेटस आपको दिखाता हूँ गोश्ट भूत प्रेट आत्मा सोल क्या आपने उसे बात किया अम आवस्या की रात आपको डेड़ लाइन रखना है एक IPS आफिसर होकर इन पर कैसे विश्वास कर सकते हैं और आप हमको भी विश्वास करने को कह रहें मिस्टर चटर जी यह 21st century यह आप याद रखिएगा सर मैं सच कह रहा हूँ आप जाकर अपना mental condition चेक कराईए चेक अप कराने से पहले मैं आप से कुछ सवाल पूछ सकता हूँ क्या वाई नाट सर हवा होती है होती है क्या वो दिखाई देती है हमें नहीं दिखती है करन्ट होती है न होती है वो हमको दिखाई देती है नहीं दिखती है वैसे ही आत्मा होती है For example और किसी क्रिमिनल को पकड़ना होता है तो हम किस पर निरभर करते हैं पोलिस डॉक़ पर क्रिमिनल को उसने देखा नहीं मगर उसका स्मेल सुंकर वो हमें उस तक पहुचाता है स्मेल सुंकर काथल तक पहुचाना It's a dog's quality और आत्मा तक पहुचाना शीव सास्ती जैसे इंसानों का क्वालिटी है नो आर्गुमेंट अब दुबार अगर तुमने इस डिरेक्टर को सस्पेक्ट किया तो मुझे तुमको सस्पेंट करना पड़ेगा और इस केस को ड्रॉप करके उस को डिरेक्टर के साहत मेलो सर प्लीज अंडरस्टैंड सर इस केस इस इंपॉर्डेंट सर को डिरेक्टर की केस को हैंडल करते वक्त मुझे भानू की लाश मिली सर और इनका फोटो था उसके लॉकेट के अंदर मिश्टर एक पी उसकी प्रेमका को किसी ने मार दिया इस बारेम उसने च्से महन पहले कंप्लेंट कर दिया था अगर कातिल नहीं मिला तो हमने वह फाइल भी बंद कर दिया शमच गया ? स मझ गया सर, इस केज़ यो क्लोज करता हूं अुध के सौरी अब मुझे तुम्हारा टेलेंट मालूम पर गया है आपने सही पहचाना किप अब अल्डी पैस्ट थेंक्यू वेरी मुझ अब तुम को डिरेक्टर का केस भूल सकते हो अब को डिरेक्टर की आवाज प्यपर भयान सब इसब तो नहीं होगा ने सार पैसों में से दस लाग उसके परिबार वालों को दे दूंगा अब एक आशी राम यावाज किसकी है अभी तो कुछ और था इधर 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 रख दिया वो को डिरेक्टर मुझे तुम्हारे बारे में कुछ बताया था ऐसा नहीं हो सकता क्यों नहीं हो सकता मैं कैसे मरा मुझे नहीं मालूम उस चम्चे ने मुझे कुछ पैसे दिये तेरे बारे में इसलिए मैं यह सब कर रहा था अब जा सकता है अरे आप बहुत पनी है पनी नहीं रहे फैक्ट है यह जब तु पेपर बदल रहा था तो भी मुझे डाउट हो गया था तुझी शिवा रेडी से में विक्री करवा करो के सटलाया था ना मैं भी उसी शिवा रेडी से रिकॉर्डिंग करवा के लाया हूं और बहुत है तो मैंने फोन टैप किया तो पता चला कि तुम दोनों जीजा साले हो यह यही सोच रहा था कि मैं अमेरिका से आया हूं मैं बेवकूप हूं गदा हूं भूत का ड्रामा करोगे तो मैं डर जाओंगा और मुझसे पचास लाग ले लोगे एक चोटी सी जलक दि अगर तुम लोग मुझसे उल्जोगे तो तुम्हारा डेडी स्टेटमेंट मुझे ही लिखना पड़ेगा यूनों वू आयम लॉस एंजल किंग लॉस एंजल किंग यू स्टूपीड राचकल फेलोज मुझसे पलगा आया मुझसे अले अब मैं गाजर खाओंगा मिश्टर चटर जी अनिल के सिश्टर अब नॉर्मल है डॉक्टर मैं उनसे एक बार मिलना चाहता हूं ठीक है लेकिन ज्यादा स्ट्रेस नहीं किजिएगा ओक्ए गुड़ीबनील मेरा परिच्छ है चैटर जी आई पीएस ऑफिसर आपका भाई अनिल नहीं मेरे भाई को कुछ मत कीजिएगा खूल खूल हम उसे कुछ नहीं करेंगे मानती हूं कि वो थोड़ा बहुत नादान है को से मैं आकर उस दिन उसने मुझे मानने की कोशिश की ल उसने मुझे यहां रखकर मेरी इलाज भी करवा है उसे कुछ मत कीजिएगा सर्थ लेकिन आपका भाई आपको असल में मानने की कोशिश क्यों किया था बता सकती है यां प्लीज बताईए उसका क्यारेक्टर ही ऐसा है अनील अनील मुझे तमसे अज़न्ट बात कर निया क्या बात है क्या हुआ मेरी मा बहुत बीमार है तुरन्त अस्पताल ले जाना पड़ेगा किसी भी हालत में 3000 रुपे दे लीज किसी भी तरह पैसे दे दो यह ले तैंक्स यार जाके जल्दी मा कहा हिलाज हो जा वह सच बोल रहा था यह जूट बोल रहा था यह सब जाने बगेरी तुमने उसे पैसे दिये ठीक नहीं है मा की बिमारी का बाहना बनाकर जो किसी को ठकता है वो इंसान नहीं और मेरा दोस्त ऐसा नहीं है ठीक है मैं आफिस जाती हुँ हुँ तू तो बड़ा चलाक है यार तेरे पास पैसे नहीं ते फिर तीन अजर कहां से लाया एक बगरा मिल गाता है यार आसों के साथ मदद मांगा था क्या टिल कि तरह click गव्या माका बहाना बनाया था बस फिनिश अब केसी है यह पूझा गफराने की कोई जरूरत नहीं मैंने लाज शुरू कर दिया सब ठीक हो Gesale गलत है, जूट बोलना बिल्कुल गलत है, पीने के लिए पैसे चाहिए तो मांग लेता, दोस्ती का गलत फायदा क्यों उठाते हो, अगर तू इसी तरह जूट बोलकर लोगों से पैसे मांगते रहा, जब तुझे सच में पैसे होगी, उस समय तेरी साहता कोई नहीं करेगा, सुरी, मुझे माफ करते, मैंने माफ करना छोड़ दिया है, अरे क्यों ऐसी हरकते करते हो जो ऐसे दिन देखना पड़ता है, चै, तू मरने वाला था, बज़ गया, समझा, अनिल, तुम चुपचप के बैठे है, क्या बात है, वो जो लड़का आया था ना, अपनी माँ का भाना बना कर जूट बोल का पैसा ले गया, क्या हुआ, मैं इसे लोगों से बहुत नफनत करता हूँ, मैंने उसे बाटल फोर्ट के गुशा दिया, तुमने उसे मार दिया, नहीं, मैंने उसे बचा लिया, देखो अनी इसी mentality की वज़े से अपने दोस्तों से दूर हो गये अपने रिष्टेदारों से दूर हो गये तुम दूसरे के बारे में सोचना चोड़ अपने बारे में क्यों नहीं सोचते हैं अब और अपनी लाइफ देख रहा हूं वो लोग मेरे लाइफ में इंटर और करते हैं अपनी ज़रुवतों के लिए मुघे इस्तेमाल करते हूं कि मैं इस तरह के लोगों को बिल्कुल पसंद नहीं करता सब लोग तुम्हारे जैसे हो ज़रूरी तो नहीं कि तू नहीं है क्या अगर तू नहीं होती तो शायद अब तक मैं भी नहीं होता हूं अब रहने भी दोनिल एसक्यूज में एससार आपको बुला रहा है मैं आ रही हूं मैं मिलके आती हूं एसा ही कि अगर मुठीक हो गया हो तो चलो खाना खालो कि तुम इस तरह की गिरी हुई और थे अगर मुझे पाता होता तो मैं तुझे पहले वार देता है अनिल क्या करें अनिल इभी बात सुना अनिल अनिल और आज तक मैं ये बिल्कुल समझ नहीं पाई जट्रजी साब कि अनिल मुझे क्यों मारना चाहता था कलपना उस दिन कांस्टेबल आपको बाहर क्यों बुलाया था बताएंगी हर रोस की तरह मैं उस दिन ओफिस से लौट रही थी कलपना तुन फरी उस दिन तुम्हारे भाई ने तुम्हारे साथ ऐसा क्यों किया यह बहुत जल्द मालूम पर जाए टेक रेस हम लोगों ने उसके बारे में जो सोचा था वो गलत है उसकी पूरी कहानी सुनने के बाद समझ में आ रहा है कि वो बहुती अलग किसम का इंसान है वो उसी को मारता है जो घलत होते हैं को डिरेक्टर और चित्रा दोनोंने मिलकर ड्रामा खिलाता और उसने ही भूत के गेटब में को डिरेक्टर को बड़ी निर्दई से मौका मिलते ही माट डाला और अगर मैं गलत नहीं हूँ तो उसका अगला टार्गेट चित्रा है अगर शराबी जूमजरा मेरे लबो को चूमजरा नशी में हुजा चूर जरा कैता है दो जाओ क्यों है तो गुम सुम जरा मस्ती में हो जा गुम जरा तु भी मचा ले दूम जरा कैता है दो जवा मेरे चड़ती मस्त जवानी कहती है कर्मन मानी तू दे दे कोई निशाने दो जरा है हों शराबी जूम दरा मेरे लबो को चूम जरा नशे में हो चाँचूर जरा कहता दो जरा चूले मुझे चकले मुझे नमकीन हूँ यारा मेरा तन बदन करता है तंग बाहों में भर यारा अरे पापा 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 पी ले अरे जजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजज प्याना पानी सुन जरा है, है, शराबे जूम जरा मेरे लबों को जूम जरा नशे में हो जा चूर जरा कहता है दिल जवा दिल में समा ले ले मजा बड़ी होट हूँ यारा रंगी फिजा कर ले मजा बाहों में भर यारा अरे जा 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 जाने जा अरे आ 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 पास आ जा पी ले जरा जी ले जरा नजरों से तू नजरे मिला होटों पे होट लगा दे, सासों को तू महदा दे, जिसलियों की प्यास बुझा दे, सुन जरा हो शराबी जूम जरा, मेरे लबों को जूम जरा, प्रशे में हो जाचू जरा, करता है दू जरा अरे अने, यहां पर क्यों लेकर आया हो, मैं यहां शूटिंग करने का सोच रहा था, यह लोकेशन अच्छा है ना, मैं अच्छी नहीं हूँ, शादी से पहले इस सब करना, गलत बात है, बोल तो ऐसे रहे हो, जैसे इतने दिनों तक हमने कोई गलती नहीं की, सच में, अने, तुम सो कुछ दिन ओद्धू रहती, तुहें बाखी में मर जाती तुो, नहीं मरी तो क्या हुआ, मैं अब तुझे मार देता हूँ, अने, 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 तू शराब की तरह है, जिंदर रहीगी तो नशा चारा के मारेगी, क्या हुए तुम्हें, अने, अने, तु किस तरह क मुझे उस दिन पता चल गया था जब मैं तेरे घर के आया है उसको डारेक्टर के हेंड़ाइटिंग का प्रोगाम देखकर ही मैं समझिया था कि तो किस तरह की आउरत है लेकिन इस्टेप बाइस्टेप परकना भी ज़रूरी था उसके साथ मिलकर क्राइम बना रही थी ना इसलिए मैंने उसको डारेक्टर का मडर कर दिया मुझे ब्लैक्मेल करके तुम मुझसे जो चाहोगे वो करवा लोगे जान लो आज तक जो वी अवरत की जिन्देगी के साथ खेला है उसका भला नहीं हुआ है आपके तुम समझते क्या हो मैं तुम्हारे साथ घुटने टेक दूंगी खुद को तुम्हारे हवाले करने से तो बहतर होगा कि मैं अपने हाथों सो खुद को मार डालू उसी दिन में तुझे भी मार देता लेकिन तू उस एसीपी की वज़ा से बच गई अनिल अनिल मैं तुमसे प्यास में तेरे पास दो दिल है और दो जुबान है तू जहरीली ओरत तू शुरी से ही मुझे दोका दे रही है मैं तुझे इतनी आसानी से नहीं मारूंगा मैं तुझे इतनी आसानी से नहीं मारूंगा पुट चुट झूफ लोगी हुड यह लोग जए कैसा? आए कर रिरस एए दे ने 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 मिला इत एए अ ए हम आय दे ए को! एए नए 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 जोड़ा मजीन नए ने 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 नए! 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 सब्सक्राइब नेक्स्ट, सिस्टर हलो, डॉक्टर, मैं ACP चैटर जी बोल रहा हूं इमीडियेट लिए अनिल के सिस्टर के लिए सिस्टर के लिए सिक्रोरिटी का इंतजाम कीजिए लेकिन क्यों इस वक्त आप वही किजिए जो मैं कहे रहा हूं ओके लिए सिस्टर के सिस्टर के लिए सिक्योरिटी का इंतजाम कीजिए चल से जल्द कीजिए ये कुन सा केस है ये अक्टिट का केस है कर दो कि दिदी कि अनियर कि मैंने जो भी किया है जितनी भी सारी गलतियां की है कि उसके लिए मुझे माफ कर दो दिदी माफ ही मंगने के कोई बात नहीं है तुझे गलत फेहमी थी इसलिए तु इस तरह से बिहेव कर रहा था तुन्हें मुझे मानने की कोशिश कि मुझे अब सब कुछ पता चल गया है मैं अपनी जगा गलत था चलो घर चलते हैं चलो दि इस वक्त हाँ इस समय ठीक रहेगा मैंने पंटी जी से पूछा उन्होंने का यह वक्त सही है चलो दिदी कि अग्या माई गॉड अनिल साडिस्ट है हां सर सर रूम नंबर टेन का पैशन नहीं है सर वाट यह अनिल का ही काम होता है आप लोग जल्दी जाहिए पुरे हॉस्पिटल में सब्सक्राइब क्या हुआ अनि पुलिस मेरे पीछे पड़ी है तुने क्या किया है कुछ नहीं किया मैंने तो मेरे पीछे क्यों पड़े है मैंने तुम्हें मारा था ना उसी कंप्लेंट की वज़ा से यह लोग मुझे अरेश्ट करना चाहते हैं अगर आज हम यहां से भाग गए तो कल जा कि अगर तुम्हारा सिस्टर इनोसें उसे मत बालो और तुमने जो खून किया है उसके लिए अपने आपको साइंडर कर दो तुमने खून किया है हां और अपने तुम्हारा भी खून कर दूगा अनिल लिसन टूबी आपको अनिल आपको आपको अनिल लेग कोई आपका अनिल अनिल लेग खून किया है तल्पना, उट्वाँ, नरने के जरुवत नहींगे, मेरे साच्छा. बाग्चा, तल्पना, भाग्चा यहांते? तल्पना भाग्चा! नहींगे, बाग्चा, पुषफ यहांते? नहींगे, रहींगे, पाँशाँ! बाग्चा यहांते हैं को प्रेंगे, बाग्चा यहांते हैं थ्यों आँ सुल झाल प्ली न 230 receiver प्ली प्लों का एज अभ तूर कंटो hal असी तूर कंट करन है खज़ पसके अ अंजए बखख़ जञाओ ओरा जगए भाई शॉक मुले जगए हम लगए वे पुट्वर भाईखवाओ भॉट्वर वे जगए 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 जगाओ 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 जगए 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 आई एम खर प्रहल कि आप आप कि अप कि अप कि अप कि अप कि कि मैंने चितना अपने माबाप को नहीं चाहा उतना मैंने तुझको चाहा और तू नहीं मुझे मुझे को धोका दिया तूने उस दिन जब कॉंस्टेबल घर पर आया था तो मुझे मालूम नहीं था मैंने जब तेरा बेग खोल कर देखा तो उसमें मुझे कॉंड़म और होटल का बिल मिला वो देखकरी मैं समझ गया कि तू बुरे चरित्र की आउरत है मेरा दिल फट गया और मुझे लगा कि मैं तुझे चीर के रखतू दो पैसों के लिए दस लोगों के साथ सौने वाली आउरत धर्म की बात मुझे समझाती है अब मैं तेरा खून करके अपने तिल को ठंड़क पहुचाऊंगा अब तू नहीं बचेगी अनेल रुको अगर तुमने सेस्टर को कुछ किया तो मैं मजबूरन तुमें शूट कर दूँगा मुझे मारोगे तुम मुझे मारोगे तुम अनेल मैं इसे नहीं छोड़ूगा मार दूगा अनेल सिस्टर सिस्टर अनेल तुम डॉक्टरों कुछ नहीं करोगे अनेल अनेल नो अनेल इसी इसी अनेल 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 एक गंती अवरत के लिए एक अच्छे आदमी का मारे जाना अच्छी बात नहीं रिवालवर मुझे दो कि ए ए तो है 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 प्रेमी का भानु को भी मेशन अस्टेंड किया भानु गाउं जा रही थी और ये जानकर रमया ने उसके घर की चाविए अपने पास रख ली और तुमने जो देखा वो भानु नहीं रमया थी और तुम ये जाने बीना भानु को माट डाला और ये तुम्हारा बैस प्रेमी का भानु जिस बस में चड़ी थी उस बस का ब्रेक फेल हो गया था और वो जब तुम्हारे पास पहुंची थी तो लेट पहुंची और ठेक इसी तरह गलत फैमी का शिकार होकर तुमने एक के बात एक गलत काम की बानु तुम्हारी मौद का जिम्मेदार हूं भानू मैंने असलिया जाने बिना ही तुम्हें मार डाला और तुम मुझे दिलों जान से चाहती रही तुम्हारे जैसे चाहने वाले मुझे साथ जन्मों तक नहीं मिलेगी मैंने जो तुम्हें सजा दिया है अब वहीं सजा अपने आपको दूंगा मुझे से इंसान कुछ से कोई हख नहीं जो ना ऐसे मरना प्रायस्चित नहीं है बानू के आत्मा को शांती नहीं मिलेगी बट प्रायस्चित के कहीं और भी रास्ते हैं उस पे चलो कम ओन कर दो कर दो